madhya pradesh की राजनीति दो दलों पर आधारित रही है। बीच में कई दल आए चले गए, लेकिन अपना मुकाम नहीं बना पाए। अब madhya pradesh की राजनीति में एंट्री हुई है आम आदमी पार्टी की। आम आदमी पार्टी बहुजन समाज पार्टी या समाजवादी पार्टी या अन्य दीगर दलों की तरह ऐसी पार्टी नहीं बनना चाहती जो आए और madhya pradesh के सियासी परिदृश्य से गायब हो जाए। आम आदमी पार्टी की madhya pradesh में शुरुआत अच्छी है और madhya pradesh में आम आदमी पार्टी ने एक ऐसी महिला को अपना प्रदेश अध्यक्ष बनाया है जिसने कम ही समय में राजनीति में एक अलग मुकाम बनाया है। जी हां, हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं Rani Agrawal, जो एक साधारण कार्यकर्ता से सीधे महापौर बनी और महापौर बनते ही पार्टी ने उन्हें एक महत्वपूर्ण जिम्मेदारी दे दी madhya pradesh की इकाई का अध्यक्ष बनाकर। तो Rani Agrawal हमारे साथ हैं। रानी जी, बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
TV24 के माध्यम से हम जनता को Rani Agrawal जी का मिशन और विजन बताने की कोशिश करेंगे। आ, रानी जी, एक साधारण कार्यकर्ता और अचानक चुनाव में आप उतरी, महापौर बन गई, फिर प्रदेश अध्यक्ष, तो ये राजनीति में बहुत तेजी से आपका ग्राफ बढ़ा है, किस रूप में लेती हैं?
आ, बिल्कुल आम आदमी पार्टी को लोग समझ रहे हैं और ये उसी ग्राफ का आशीर्वाद है कि आम आदमी पार्टी और जनता का आशीर्वाद है कि उस मुकाम तक पहुंचाया जनता ने मुझे।
आपने सोचा था कि आप इस हद तक यहाँ तक पहुंच जाएंगी, इतने जल्दी पहुंच जाएंगी, क्योंकि आम आदमी पार्टी में और भी बहुत नेता थे जो प्रदेश अध्यक्ष बनना चाहते?
नहीं, बिल्कुल नहीं सोचा था। आम आदमी पार्टी जानती है कि काम की राजनीति करती है। उन्होंने ऐसा कुछ देखा होगा, बिल्कुल राष्ट्रीय नेतृत्व हमारे नेता ने कि जरूर काम की राजनीति और काम हो रहे हैं, उस प्रकार से मुझे ये बहुत बड़ी जिम्मेवारी दी है इस प्रकार की।
देखिए, madhya pradesh की राजनीति कांग्रेस और बीजेपी की राजनीति है। बड़े-बड़े नेता हैं जिनके बारे में कहा जाता है कि ये चाणक्य हैं, राजनीति के चतुर खिलाड़ी हैं। आपने अभी राजनीति शुरू की है, तो ये जो चतुर खिलाड़ी हैं, चतुर राजनीतिक दल हैं, इनसे कैसे आप निपटोगे?
हम जनता के जैसे काम की राजनीति करते हैं और जनता ये जान रही है कि काम की राजनीति कौन कर रहा है। सत्तर पचहत्तर सालों से सिर्फ जनता त्रस्त है और काम नहीं हो रहे हैं madhya pradesh में। आज भी देखिए, चाहे शिक्षा, स्वास्थ्य, बिजली, पानी, किसानों के लिए, महिलाओं की सुरक्षा के लिए, युवाओं के लिए, आज भी कोई काम सत्तर पचहत्तर सालों से सिर्फ क्योंकि यहाँ पे कोई विकल्प नहीं था। जनता को एक विकल्प मिला आम आदमी पार्टी, वो एक मौका केजरीवाल को देंगे क्योंकि वो देख रहे हैं कि दिल्ली में किस प्रकार वहाँ पे काम हो रहे हैं और पंजाब में भी शुरुआत हो चुकी है, तो madhya pradesh में भी जनता आशीर्वाद देगी और हम काम करेंगे।
नहीं, देखिए, दिल्ली में जब आम आदमी पार्टी को मौका मिला तो परिस्थितियां अलग थीं। अरविंद केजरीवाल एक नया चेहरा था, राजनीतिक परिदृश्य में एक नए विचार को लेकर आम आदमी पार्टी का उदय हुआ, उस वक्त माहौल कुछ अलग था, लेकिन अब वैसा माहौल madhya pradesh में दिखाई नहीं देता। तो क्या दावा है आप, बीजेपी कांग्रेस का विकल्प बनेंगे, सरकार बनाएंगे या सरकार बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे?
बिल्कुल, हम सरकार बनाएंगे और काम की राजनीति करेंगे, अपने एक एक कार्यकर्ताओं के साथ घर घर तक पहुंचेंगे कि जो काम दिल्ली में हुए और पंजाब में हो रहे हैं वो काम हम करके जो कहते हैं वो करके दिखाते हैं। इसी प्रकार जो हम madhya pradesh में भी कहेंगे वो करके दिखाएंगे।
नहीं, आपने टारगेट तो बढ़ा रखा है और हर एक दल को अपना टारगेट सत्ता में आना ही रखना चाहिए, लेकिन उसके पीछे एक लंबी साधना होती है, लंबी रिहर्सल होती है, कार्य होता है, जनता के बीच में विश्वास जगाने के का एक अभियान चलता है। इतने कम समय में, वही मैंने कहा कि राजनीतिक, राजनीतिक दलों में बीजेपी कांग्रेस जैसे जिनको सत्तर सत्तर साल का अनुभव है, जिनको लंबा अनुभव है सियासत में रहने का, उनसे कैसे जूझेंगे?
बिल्कुल, आम आदमी पार्टी आप देख रहे हैं कि 10 सालों में राष्ट्रीय पार्टी बन गई, तो हमारे नेता जो अरविंद केजरीवाल जी हैं वो समझ रहे हैं और जनता भी समझ रही है और madhya pradesh में भी कामयाब होंगे।
अच्छा, जब चुनाव में हम, हम उतरते हैं तो एक बड़ा फंड चाहिए होता है राजनीतिक दलों को, क्योंकि बहुत बड़ा चुनावी कैंपेन खड़ा करना होता है और madhya pradesh के दो दलों के बीच में आप किस तरह से फंड मैनेजमेंट कर रहे हैं? क्या आपके पास उतना पैसा है कि आप इन दो दलों का मुकाबला कर सकें?
जैसे दिल्ली में पहली बार हम लोग का चुनाव हुआ था तो जनता का ही सहयोग मिला था और जनता के द्वारा इसी प्रकार यहाँ पे भी madhya pradesh में भी जो भी होगा कार्यकर्ताओं द्वारा और एक एक जनता का सहयोग से ही आम आदमी पार्टी लड़ेगी।
अच्छा, केजरीवाल जी एक चेहरा हैं, madhya pradesh में भी केजरीवाल जी को आगे रखेंगे या सीएम का कोई फेस आपका होगा?
हमारे नेता केजरीवाल जी हैं, उनका तो हमेशा ही चेहरा रहेगा और बाकी राष्ट्रीय नेतृत्व तय करेगा।
जी, टिकट वितरण को लेकर आपने किस तरह का क्राइटेरिया तय किया है?
टिकट वितरण में अपना अभी जैसे कि चुनाव नीति जो भी होंगे सर्वे होता है हमारे और जनता के कहे अनुसार टिकट दी जाती है और जो भी आम आदमी पार्टी की नीति को जाने और ईमानदार हो उसी प्रकार टिकट, टिकट का वितरण होगा।
तो उसकी टिकट वितरण की तैयारियां शुरू कर दी हैं?
हाँ, टिकट वितरण की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं, लगभग कुछ नाम भी आ गए हैं, तो कुछ दो चार नाम जैसे जून में कुछ ऐसे एक प्रक्रिया चलती रहेगी और आप लोग को इस तरह जानकारियां मिलती रहेंगी।
जैसे बीजेपी और कांग्रेस के ऐसे कई नेता हैं जिनको टिकट नहीं मिलेगा, कई नेता पहले से ही कोशिश करेंगे कि हम आम आदमी पार्टी में आए, तो आखिरी सवाल यही है कि क्या उनको मौका देंगे आप?
बिल्कुल, आम आदमी पार्टी के दरवाजे हम सभी के लिए खुले हुए हैं और ये इंडिया नंबर एक है कि सबके लिए दरवाजे हमेशा के लिए आम आदमी पार्टी के दरवाजे खुले हुए हैं और जो भी आम आदमी पार्टी के नीति को समझे, ईमानदार हैं और वो आम आदमी पार्टी के लिए हमेशा आने के लिए स्वागत है उनका।
Thank you, thank you.
हाँ।
तो Rani Agrawal जी, madhya pradesh में आम आदमी पार्टी की प्रदेश अध्यक्ष, पूरे कॉन्फिडेंस के साथ चुनाव अभियान को लीड कर रही हैं। देखना यह है कि आम आदमी पार्टी madhya pradesh के चुनावों में कहां तक सफलता हासिल करती है। कैमरामैन जितेंद्र सराठे के साथ अतुल पाठक, TV 24 Bhopal.